दूसरा बिंदु, परंपरा बनाम आधुनिक। पहला तो राज्य बनाम राष्ट्र था, अब दूसरा बिंदु परंपरागत बिंदु में, परंपरागत विचारधारा में सरकार का अध्ययन। बहुत से विचारकों ने कहा है कि राजनीति विज्ञान सरकार का अध्ययन है। पहले जहाँ निरंकुश राजतंत्र होता था, और निरंकुश राजतंत्र का अर्थ जहाँ पर राजा या साम्राज्य की ही तूती बोलती थी, राजाज्ञा ही सर्वोपरि था, राज की आज्ञा ही कानून थी, और उसके बदले आज लोकतांत्रिक सरकारों की वास्तविक शक्ति जनता में निहित है। यानी जो सरकारें हैं, जो राज्य है, जो शासन व्यवस्था है, यह जनता की अपेक्षाओं के अनुसार है। यानी जनता इसकी प्रेरक है। कैसे परिस्थितियाँ बदली हैं इन कालों में, और लोकतांत्रिक सरकारों की वास्तविक शक्ति जनता में निहित है। पश्चिम के जो परंपरावादी विचारधारा है, उसने तो सरकार के विभिन्न अंगों को राजनीति का विषय क्षेत्र ही मान लिया था। उनका तो ये कहना था कि राजनीति विज्ञान का जो कुल दायरा है वह सरकार और सरकार के विभिन्न अंग, विभिन्न अंग आपको हमने पहले बताया था, वे तीन अंग हैं, कार्यपालिका, न्यायपालिका और उसके साथ ही इन व्यवस्थाओं में जो एक लेजिस्लेचर है जिसका कार्य है कानून बनाना, ये तीनों का अध्ययन ही मात्र राजनीति विज्ञान का क्षेत्र है। परंतु 20वीं सदी आते आते और बिल्कुल बल्कि 20वीं सदी के पांचवें दशक में, 20वीं सदी यानी 1900 के बाद और पांचवा दशक यानी 1950 के आसपास, यानी वही द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इसकी परिभाषाओं में, कार्यक्षेत्र में कुछ अंतर आया और सरकार के अंगों के बजाय सरकार की कार्य पद्धति को केंद्र माना गया, विषय केंद्र माना गया। मैं दोहरा दूं, सरकार के अंगों के अध्ययन के बजाय सरकार के कार्य पद्धति और व्यवहार पक्ष पर ज़्यादा जोर दिया गया। सरकार का व्यवहार कैसा होना चाहिए, सरकार का दायरा क्या होना चाहिए, ये नहीं कि सरकार कैसे बनती है, उसके विभिन्न अंग क्या हैं, उसके विभिन्न तत्व क्या हैं, मात्र यहीं तक नहीं बल्कि उसके हमें कार्यक्षेत्र को व्यवहार पक्ष पे भी जाना होगा। इस प्रकार राजनीति विज्ञान क्षेत्र में विश्व में जो सरकारें बनी, राज्यों की सरकारों का जो विभिन्न स्वरूप बना, विभिन्न स्वरूप के अलावा विभिन्न स्वरूप की यदि हम बात करें तो उसमें लोकतांत्रिक स्वरूप, तानाशाही स्वरूप, उसके उसके साथ ही हम बात कर सकते हैं अध्यक्षात्मक स्वरूप, यानी अध्यक्षात्मक शैली जैसे कि अमेरिका में है, इन स्वरूपों पर चर्चा करना, उसके उसके फ़ायदे और नुकसान पर चर्चा करना, विश्व के देशों के संविधानों का अध्ययन, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन, अंतर्राष्ट्रीय उतार चढ़ाव, उससे होने वाले घटित प्रभाव और साथ ही सरकार के उद्देश्य, सरकार की शक्ति का पृथक्करण, ये तीनों पालिकाओं के बीच में, और इसके बाद ही अंतर्राष्ट्रीय सरकारों सरकारों के कार्यों और इनके कार्यों को लेकर होने वाले जो प्रभाव हैं जनता पर, इसका अध्ययन। कितना विशाल दायरा हो गया। कहाँ मात्र राज्य का अध्ययन माना गया था, दूसरी ओर कहाँ केवल सरकार का अध्ययन माना गया था, लेकिन अब द्वितीय विश्व के पश्चात के विचारकों ने इसका दायरा बहुत बढ़ा दिया है। और अंतिम बिंदु जो मैंने कहा, लोक कल्याणकारी राज्य की ओर, लोक कल्याणकारी शासन की ओर ले जाने वाला जो समस्त राजनीतिक ढांचा, राजनीतिक विचारधारा, राजनीतिक परंपराएँ, वे सब इस विषय का, जिसे हम राजनीतिक विज्ञान कहते हैं, उसका अध्ययन केंद्र होना चाहिए, अध्ययन क्षेत्र होना चाहिए। तीसरा, राजनीतिक विचारधाराओं का अध्ययन। तीसरा बिंदु जो है, पहला तो राज्य का अध्ययन, दूसरा सरकार का अध्ययन, तीसरा है राजनीतिक विचारधाराओं का अध्ययन। इस पर परंपरावादियों के क्या विचार हैं? समय समय पर विभिन्न राजनीतिज्ञों, विभिन्न विचारकों ने इतने समय में बहुत सारे परिभाषाएँ दी और इसका क्षेत्र बताया। इन्होंने कई राजनीतिक प्रश्न खड़े किए और इन प्रश्नों के समाधान और इनकी समस्याओं पर भी अपने विचार रखे बार बार उनके आधार पर विभिन्न विचारधाराओं ने जन्म लिया अलग अलग विचारधाराएँ। समाज कैसा हो राजनीतिक दृष्टि से, मैं अन्य संदर्भ में इसके ज़िक्र नहीं कर रहा हूँ। राजनीतिक दृष्टि से समाज कैसा हो, कौन सी विचारधारा लेके चले, समाजवादी विचारधारा, मार्क्सवादी विचारधारा, गांधीवादी विचारधारा, लोकतांत्रिक विचारधारा, परंपरावादी विचारधारा आदि आदि। और इसके बाद इसके प्रभाव, इसके कार्यक्षेत्र और इसके बदलते स्वरूप पर भी इन विचारकों ने, इन दार्शनिकों ने अपनी बातें रखी। सरकार की नीति, सरकार का पक्ष, उसकी कार्यशैली, इन सब विचारधाराओं से प्रभावित होती है। हर देश ने अपनी अपनी विचारधाराएँ अपनाई हैं और जिसने जैसी विचारधारा अपनाई है, उसने उसके अनुसार वहाँ के शासन ने अपने को ढाला है। ये जो विचारधाराओं पर आधारित जो शासन है और उसे जो लागू करने का जो प्रयत्न होता है, उस प्रयत्न का अध्ययन ही राजनीतिक विज्ञान का अध्ययन का क्षेत्र है, जहाँ तक राजनीतिक विचारधाराओं के अध्ययन की बात है। तो इन विचारधाराओं के अध्ययन के बिना वहाँ के शासन व्यवस्था को समझना दूभर ही नहीं बल्कि निरर्थक व्यर्थ है, क्योंकि जो भी शासन व्यवस्था है वह किसी न किसी विचारधारा से प्रभावित है। उदाहरण के लिए हम भारत की ही बात करें, भारत की जो संवैधानिक व्यवस्था है या शासन व्यवस्था है, उसमें अहिंसा पर बहुत जोर है। भारत की जो विचारधारा है उसमें सहिष्णुता पर बहुत जोर है। कारण क्या? ऐतिहासिक परंपरा। कारण क्या? ऐसे पुरुषों का आना जिन्होंने एक विचारधारा को जन्म दिया। अहिंसा की विचारधारा गौतम बुद्ध, अशोक, गांधी, इनकी विचारधाराओं से प्रभावित है। सहिष्णुता की विचारधारा वह भी गांधी की विचारधारा और हमारे अपनी स्वयं की सांस्कृतिक परंपराओं, ऐतिहासिक सांस्कृतिक परंपराओं के प्रभाव से है। दूसरे शब्दों में, किसी भी तरीके से किसी शासन का यदि अध्ययन करना है तो तब तक पूर्ण नहीं माना जाएगा जब तक उस शासन की विचारधारा का अध्ययन न किया जाए, उन विचारधाराओं के आने के कारणों पर न जाया जाए, तब तक राजनीतिक विचारधारा के मात्र अध्ययन से या सरकार के मात्र अध्ययन से या शासन के मात्र अध्ययन से राजनैतिक या राजनीतिक विज्ञान का अध्ययन पूर्ण नहीं माना जाएगा, पूर्ण नहीं होगा। चौथा बिंदु जिस पर परंपरावादी बनाम आधुनिक विचारधारा के विचारकों में अंतर है, वह है कानून और न्याय प्रणाली। कानून और न्याय प्रणाली पे प्राचीन भारतीय आचार्यों के अनुसार उन्होंने बार-बार ये बात दोहराई कि दंड का आधार राज्य का विकास होता है।
वाक्य को ध्यान से सुने। दंड का आधार राज्य का विकास होता है। इन दोनों में दंड और विकास में क्या संबंध है? यानी किसी कार्य के लिए, किसी अपराध के लिए दंड दिया जाए तो वो दंड के पीछे उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है राज्य का विकास। उद्देश्य ये है कि ये अपराध दोबारा ना हो, यानी जनता को मैसेज देने के लिए, समाज को कानून का फॉलोअर बनाए रखने के लिए, बनाने के लिए दंड दिए जाते हैं। तो राज्य का विकास इस पर आधारित है, ऐसा भारतीय आचार्यों का कहना था। इस प्रकार दंड का यदि हम निर्दयतापूर्ण उपयोग करें तो क्या परिणाम होगा कि शासन और जनता के बीच में जो कम्युनिकेशन है, जो संवाद है, वह टूट जाएगा। जनता जो है वो विमुख हो जाएगी शासन से, और शासन, जनता विहीन शासन या जनता के द्वारा प्रभावित ना होने वाला शासन किसी कार्य का नहीं रहता, क्योंकि उससे विकास अपेक्षित नहीं है। राजनीति विज्ञान का कानून और न्याय प्रणाली से इसलिए हम कह सकते हैं बड़ा निकट का संबंध है। पश्चिम के लेखकों ने हाँ, ऐसे जो प्रश्न आए कि कानून कितना हो, कानून कितना कड़ा हो, कानून का दायरा कितना हो, अधिकार कितने हो और अधिकारों का दायरा कितना हो, साथ ही साथ ही कानूनों की व्याख्या भी जो उन्होंने अलग-अलग ढंग से की, किस सीमा तक कानून को लागू किया जाए, संविधान में कौन-कौन से कानूनों का प्रावधान किस रूप में किया जाए, आदि आदि। इसके साथ ही रक्षा और संविधान की रक्षा और साथ ही ये जो सरकार के जो विभिन्न अंग हैं इनके बीच में शक्ति का जो पृथक्करण है, ये सब किस तरीके से किया जाए, किस अंग को कितना भार दिया जाए, कानून की व्याख्या का भार किस अंग को दिया जाए, इन सारे प्रश्नों पर पश्चिमी विचारकों ने बहुत विचार किया है और उसके निष्कर्ष समय समय पर आते रहे हैं। कानून निर्माण में दबाव गुट की भूमिका, खासकर भारत में जहां अनेक तरीके के दबाव गुट हैं, जिसे अंग्रेजी में प्रेशर ग्रुप्स कहते हैं, ये प्रेशर ग्रुप्स का क्या प्रभाव होगा, क्या भूमिका होगी, न्यायाधीशों के फैसले पर किन बातों का असर होगा और किन बातों को ध्यान में रखा जाएगा, ये सब तथ्यों को राजनीति विज्ञान की विषय वस्तु माना जा सकता है। ऐसा परंपरावादी विचारकों के बाद जो 1950 के बाद जो आए विचारधारा लेकर उनका कहना है।
परंपरावादी विचारक या परंपरावादी वे व्यक्ति, वे विद्वान जिन्होंने राजनीति विज्ञान के कार्य क्षेत्र की व्याख्या की है, उसमें उनका ये कहना है कि यह विभिन्न राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन भी है। राजनीति विज्ञान क्या है? विभिन्न राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन। पहले जो था राज्य, वो एक तरीके से मात्र एक नैतिक संस्था थी। गलत ना करें, बस इसी पर उसका ज़ोर रहता था। गलत से अर्थ कि शासन जो है वह सुनिश्चित करता था कि जो जनता है वह एक दायरे में रहे। लेकिन अब यह मात्र केवल एक नैतिक संस्था नहीं रह गई, इसके बहुत से विभिन्न रोल हो गए हैं। राज्य में अनेक प्रकार के राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, सांस्कृतिक और उसके साथ ही साथ अन्य बिंदुओं को लेकर भी बहुत सारी ऐसी संस्थाएँ हैं, बहुत सारे समुदाय हो गए हैं, जो व्यक्ति को अपने जीवन में विकसित होने में सहायता करते हैं। और एक ही व्यक्ति इनमें से कई चीज़ों में जुड़ा हुआ रहता है। राज्य भी उन्हीं संस्थाओं में से एक है, यानी व्यक्ति राज्य में रहते हुए अन्य समुदायों, अन्य संगठनों का भी अंग बना हुआ रहता है और इस प्रकार उसका ताल्लुकात इससे बड़ा गहन रहता है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि राज्य जो है वह यद्यपि अन्य सब संस्थाओं में से एक संस्था हो गई है अब, सर्वशक्तिशाली लेकिन अभी भी है, सर्वशक्तिमान लेकिन अभी भी है, सर्वश्रेष्ठ अभी भी है। वह राजनीति के मामले में राज्य इनमें से अव्वल आज भी है, परंतु इसके अधीन अन्य संस्थाएँ हैं। बाकी जितनी भी संस्थाएँ या समुदायों का वर्चस्व या प्रभाव है वह सब राज्य के नीचे है। और राज्य मतलब अंग्रेजी में जैसा मैंने बताया स्टेट। लोकतांत्रिक शासक जो प्रणाली है उस शासन प्रणाली में राजनीतिक दल एक अहम भूमिका निभाते हैं और ये शासन व्यवस्था को प्रभावित करने के साथ-साथ जनता की अपेक्षाओं को भी सामने रखते हैं और उसके साथ ही जनता और शासन के बीच में संबंध भी बनाने का काम करते हैं। तो इस प्रकार राजनीतिक दल के दो मुख्य रोल जो हम यहाँ समझ सकते हैं वह है शासन को प्रभावित करना और दूसरा जनता की अपेक्षाओं को शासन तक पहुंचाना, शासन के कार्यों को जनता तक पहुंचाना, उनको बताना, उनमें जागरूकता लाना और इस प्रकार दोनों के बीच में एक तरह का संबंध का आ, कार्य करते हैं। मतदाताओं को शिक्षित करने का भी काम करते हैं, कैसे मतदान किया जाए, मतदान करने की आवश्यकता और मतदान से जुड़े हुए अन्य बिंदु। ये जो राजनीतिक दलों की जहाँ तक बात है वह तो हम समझ गए। इसके अलावा कुछ जो नवीन संस्थाएँ जो आई हैं उसमें एक है प्रेशर ग्रुप। प्रेशर ग्रुप अंग्रेजी में जिसे कहते हैं दबाव समूह। ये दबाव समूह क्या है इसके बारे में तो हम आगे जानेंगे, पर एक पंक्ति में इतना बता दें कि समुदाय एक दबाव समूह है। यदि मैं किसी एक समाज का हूँ, ठाकुर समाज का, ठाकुर समाज का सदस्य हूँ, तो ठाकुर समाज के लोगों की अपेक्षाएँ क्या हैं, इसे शासन तक पहुँचाने का कार्य और शासन से पर दबाव बनाने का काम ठाकुर समाज करेगा। ऐसे ही अन्य समाज हैं, जाति के आधार पर समाज, धर्म के आधार पर समुदाय, कार्य के आधार पर विभिन्न कम, कम, कार्य के आधार पर विभिन्न समुदाय, जैसे chamber of commerce, Chhattisgarh chamber of commerce, व्यापारी फला फला व्यापारी संघ। ये किसी एक क्षेत्र का व्यापारी संघ क्या कार्य करता है? वहाँ के स्थानीय प्रशासन पर दबाव का कार्य करता है। क्या करना चाहिए, क्या उचित क्या अनुचित, उनके लिए क्या हित में है, यह प्रशासन तक पहुंचाता है। तो इस प्रकार ये प्रेशर ग्रुप एक वर्तमान राजनीति के बहुत महत्वपूर्ण पहलू हो गए हैं, बहुत महत्वपूर्ण अंग हो गए हैं। सरकारी नीतियों को प्रभावित करने की क्षमता इनमें रहती है और उसके साथ ही साथ इनको प्रभावित करने के साथ ही साथ अपने विकास के लिए जो इनकी अपनी अपेक्षाएँ हैं उसको जन, उनको शासन तक पहुंचाना, ये भी इनके कार्यक्षेत्र का दायरा। इसका अध्ययन भी सामाजिक या राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन के तहत परंपरावादी विचारधाराओं, विचार विचारकों का मत था कि इनका अध्ययन भी बहुत ज़रूरी है।